Hello everyone, this is Shivangi, welcome to SHIV classes. IGNOU का री रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो है जनवरी 2022 सेशन का वो आउट हो चुका है। इसकी जो लास्ट डेट है वो थर्टीएथ नवंबर है। डेट तो एक्सटेंड होगी ये, लेकिन फॉर्म फिल करने से पहले आपको कुछ बातें ध्यान में रखनी है और कौन-कौन ये फॉर्म फिल कर सकता है ये भी आपको पता होना चाहिए। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, ज़्यादा वीडियो लेंदी नहीं होगी, जो मेन पॉइंट है वही आपको समझाए जाएँगे। तो चेक बॉक्स पे क्लिक करके इंस्ट्रक्शन पढ़ने के बाद आप प्रोसीड करेंगे तो आपके सामने पोर्टल खुल जाएगा। जिनको पहले ही पता लग गया था इसके नोटिफिकेशन के बारे में, उन्होंने रजिस्टर कर लिया होगा। तो यहाँ पे उनको अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डालना है और जो न्यू रजिस्ट्रेशन है, ठीक है, आपने नहीं करा है तो न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे, आपको अपना प्रोग्राम सेलेक्ट करना है यहाँ, ठीक है, इस पर क्लिक करके फिर आपका जो भी आईडी कार्ड में नाम है और साथ साथ आपका यहाँ एनरोलमेंट नंबर, फिर ये आप कोड डाल के सबमिट कर देंगे। तो जैसे जैसे आपसे पूछा जाएगा वो चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो कौन-कौन स्टूडेंट ये फॉर्म फिल कर सकता है? फर्स्ट ईयर के जो स्टूडेंट हैं जिन्होंने अभी जून में एडमिशन लिया है, जून 2021 में, वो तो ये फिल नहीं करेंगे, ठीक है, उनका तो नेक्स्ट ईयर जून 2022 में सेकेंड ईयर के लिए री रजिस्टर्ड होगा। अब इसमें जो फिल कर सकते हैं जिन्होंने जैन में एडमिशन लिया था, जैन 2021 में या उससे पहले, ठीक है, आपने सेकंड ईयर के लिए अपने आप को री रजिस्टर नहीं कराया था। इग्नू में क्या होता है, फर्स्ट ईयर के एग्ज़ाम से पहले ही सेकंड ईयर के लिए री रजिस्ट्रेशन हो जाता है। तो जिन भी स्टूडेंट को ये चीज़ पहले नहीं पता थी तो अब वो अपना टाइम वेस्ट ना करें, क्योंकि छः महीने आपके ऑलरेडी ख़राब हो चुके हैं या एक साल आपका ख़राब हो चुका है, तो वो चीज़ आप लोग ना करें, अपना जो री रजिस्ट्रेशन है वो जल्द से जल्द करवा लें। और अब बात करते हैं हम एमईसी के स्टूडेंट की। तो एमईसी में सेकेंड ईयर में री रजिस्ट्रेशन कराने से पहले आप जब ये फॉर्म ओपन करेंगे तो आपके सामने ऑप्शनल सब्जेक्ट आएँगे। आपको सेकेंड ईयर के लिए दो ऑप्शनल सब्जेक्ट ऑप्ट करने पड़ते हैं। इग्नू हर साल चेंज करता रहता है, तो ऑप्शनल सब्जेक्ट अप्लाई करने से पहले आप एक बार मेरे को स्क्रीनशॉट जो है वो आप में से कोई भी एक स्टूडेंट मेल कर देना, जिससे मैं आपको बता पाऊँ कि कौन सा सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन आपके लिए बेस्ट रहेगा, जिससे आपको आगे जाके प्रॉब्लम ना हो। तो एमईसी के स्टूडेंट ध्यान रखना, ऑप्शनल सब्जेक्ट ज़रूर फिल करने से पहले एक बार मेरे को मेल कर दो, ताकि मैं वीडियो के थ्रू आपको बता सकूँ कि कौन सा ऑप्शनल सब्जेक्ट आप लोगों के लिए बेस्ट रहेगा।